चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं जो हमारी economics की सीरीज चल रही थी, इसका पार्ट नंबर ट्वेल्व। देखिए ये भी बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट है, अभी आपको समझ में आ जाएगा क्यों। देखिए हम लोगों ने लास्ट वीडियो में देखा था सी आर आर और एस एल आर के बारे में। ओके, इसके बारे में हमने बहुत ही विस्तृत जानकारी ली थी। जिन लोगों ने एक जो लास्ट वीडियो देखी है पार्ट नंबर इलेवन, तो वो कभी भी सी आर आर और एस एल आर को आप नहीं भूल सकते ना। मैंने आपको इस तरह से समझाया है कि आप कभी भी अप, अपने को भूल जाएंगे, लेकिन सी आर आर और एस एल आर को आप नहीं भूलने वाले। इसी तरह अब आप ओ एम ओ को भी कभी नहीं भूलने वाले। ओके, ओ एम ओ क्या है मैं आपसे पूछता हूँ तो उसका जवाब दीजिए। ओ एम ओ क्या है तो आपको बोलना है एक प्रोसेस है, एक प्रक्रिया है। क्या है ओ एम ओ? एक प्रक्रिया है, एक प्रोसेस है। अब इस प्रोसेस के बारे में हम लोग देख लेते हैं। देखिए मैं अभी आपको बता रहा था कि आरबीआई, मैं आपको क्या बता रहा था अभी तक, देखिए आरबीआई तरलता को कम कैसे, कम ज़्यादा कैसे करती है, जो अर्थव्यवस्था है उसमें तरलता कम ज़्यादा कैसे करती है, इन्हीं टूल्स के बारे में हम लोग बात कर रहे थे। तो इन टूल्स में हम लोगों ने क्या देख लिया, सी आर आर और एस एल आर को देख लिया। अब हम नेक्स्ट टूल देखते हैं ओ एम ओ। इसके द्वारा वो कैसे तरलता को कम ज़्यादा करेगी, कहाँ, अर्थव्यवस्था में, कहाँ, अर्थव्यवस्था में। तो ये भी क्या है, एक टूल है किसका, आरबीआई का, जिसके द्वारा वो क्या करती है, तरलता को कम ज़्यादा करती है। देखिए इस तरह से आप कनेक्टिविटी रखेंगे तो हर क्वेश्चन का आप आंसर दे सकते हैं। अब चलिए हम इस प्रोसेस को देख लेते हैं, इस प्रक्रिया को देख लेते हैं। देखिए मैं आपको एक स्टोरी सुनाता हूँ जिससे आपका सारा जो कॉन्सेप्ट है वो क्लियर हो जाएगा। इधर है आरबीआई, ओके, और इधर है गवर्नमेंट, इधर है गवर्नमेंट। अब आरबीआई को लगा कि मार्केट में तरलता ज़्यादा है, तो वो कहेगी गवर्नमेंट से कि आप सरकारी प्रतिभूतियां जारी करो। ओके, अब आरबीआई तो सरकारी प्रतिभूति, कोई भी प्रतिभूति जारी नहीं करती, तो वो क्या करेगी, गवर्नमेंट के थ्रू कराएगी ना। तो गवर्नमेंट क्या है, ये एक सरकारी प्रतिभूति जारी करेगी, एक गवर्नमेंट सिक्योरिटी मतलब सरकारी प्रतिभूति जारी जारी करेगी। मानते हैं इसने सौ रुपए की, सौ रुपए की एक प्रतिभूति जारी करी, मतलब गवर्नमेंट सिक्योरिटी। अब आपको ऐसा लग रहा होगा जिन लोगों ने फर्स्ट टाइम ये टर्म सुना है कि ये प्रतिभूति क्या है, तो प्रतिभूति इतना समझिए एक पेपर होता है, जैसे कि आपने कभी स्टाम्प पेपर देखा होगा तो उस पर लिखा होता है सौ रुपये, और ये क्या होती है, सरकारी प्रतिभूति। ओके, अब देखिए पहले तो इस तरह से जारी होता था, लेकिन अब ई माध्यम से जारी होता है, मतलब अब इलेक्ट्रॉनिक वे में आपको देखने को मिलेगा, ये हार्ड कॉपी में जारी नहीं होता है। ओके, क्योंकि अब सब कुछ ऑनलाइन होने लगा है, तो इसलिए अब ई वे में अब ये लॉन्च होता है। ओके, अब देखिए गवर्नमेंट ने क्या किया, एक सरकारी प्रतिभूति जारी की, कितने रुपए की, सौ रुपए की। ये रुपए नहीं है, ये नोट नहीं है, ये बात ध्यान रखना है दोस्तों। ये क्या है, एक पेज है, समझ लीजिए। ओके, एक पेज है जिसपे लिखा है सौ रुपए सरकारी प्रतिभूति, गवर्नमेंट सिक्योरिटी, इतना ही लिखा है। ओके, अब क्या हुआ, ये प्रतिभूति गवर्नमेंट ने किसको दे दी, आरबीआई को। अब आरबीआई तो इसे अपने पास रखेगी नहीं, क्यों नहीं रखेगी, क्योंकि उसे मार्केट से जो अर्थव्यवस्था है यहाँ से तरलता सोखना है ना, तो वो क्या करेगी, इस गवर्नमेंट सिक्योरिटी को बेच देगी।
क्या कर देगी, बेच देगी। अब देखिए ये गवर्नमेंट सिक्योरिटी थी, ये कहाँ चली गई, पहले आरबीआई के पास गई। ओके, गवर्नमेंट सिक्योरिटी। अब ये क्या किया आरबीआई ने, इसको बेच दिया। अब मुफ्त में तो ये देगी नहीं भाई, आरबीआई पागल थोड़ी ना इसको मुफ्त में दे देगी। जब इसको देगी तो इसके बदले में कुछ लेगी ना, तो इसके बदले में जितना इस पे मूल्य पड़ा हुआ होगा उतना मूल्य ले लेगी। ओके, सौ रुपये आरबीआई के पास आ गए। अब आरबीआई इस पैसे को अपने पास नहीं रखेगी, किसको दे देगी, वो गवर्नमेंट को दे देगी। ये पैसा है, ये गवर्नमेंट जो सौ रुपये आया इस प्रतिभूति को बेच के, तो इस पैसे को वो गवर्नमेंट को दे देगी। अब गवर्नमेंट के पास क्या आ गया, सौ रुपये आ गए। ओके, अब गवर्नमेंट क्या करेगी, इस सौ रुपये का यूज कर लेगी। ओके, जब गवर्नमेंट इसका यूज करेगी तो इस पर ब्याज भी कौन देगा, ये बात विशेष है, इसको इम्पोर्टेंट आप लोग देख लीजिए। मतलब इस पर जो ओएमओ प्रक्रिया है, इसके द्वारा जो प्रोसेस होता है, जो सरकारी प्रतिभूतियां बेची जाती है, इसमें ब्याज कौन देता है, गवर्नमेंट देती है। इन प्रतिभूतियों पर जो ये सिक्योरिटी हैं इन पर ब्याज गवर्नमेंट देती है, आरबीआई ब्याज नहीं देगी। ब्याज या लाभांश कुछ भी हो सकता है। ब्याज लाभांश के बारे में मैं आपको बताऊंगा कि ब्याज और लाभांश में क्या अंतर होता है, वो हमारा बात का टॉपिक है, अभी आप इस पर फोकस करिए। ओके, तो देखिए अब ये बेचेगी किस किसको, जो आरबीआई है ये किसको प्रतिभूति प्रतिभूति बेचेगी, आपके दिमाग में ऐसा क्वेश्चन आ सकता है ना। तो ये बैंक को बेच सकती है। किसको बेच सकती है, बैंक को, या फिर अन्य वित्तीय संस्थान, जो अन्य वित्तीय संस्थान है उनको बेच सकती है, या फिर ये अन्य लोगों को भी बेच सकती है, जैसे कि पोस्ट ऑफिस होते हैं वहाँ भी प्रतिभूति बेच सकती है। लेकिन ये आम निवेशक होते हैं, जैसे हम लोग होते हैं, हम लोगों को आरबीआई डायरेक्ट नहीं बेचती है। तो आपके दिमाग में ऐसा क्वेश्चन आ सकता है, क्या हम सरकारी प्रतिभूति नहीं खरीद सकते? आप चाहें सरकारी प्रतिभूति खरीदना तो नहीं खरीद सकते, खरीद सकते हैं, आप डायरेक्ट आरबीआई से जाकर के नहीं खरीद सकते। ऐसा नहीं कि आरबीआई के गेट पे जाकर के खड़े हो गए, बोले हमें सरकारी प्रतिभूतियां चाहिए, तो वो भगा देगी, कहेगी हम तुमसे बात नहीं करेंगे। तो आपको कहाँ जाना पड़ेगा, इन बैंक्स के पास जाना पड़ेगा जिन्होंने प्रतिभूति खरीद रखी है। इनसे कहिए हमको चाहिए, तो वो क्या करेंगी, उनके पास जो प्रतिभूति होंगी वो पैसे आपसे ले लेंगे और प्रतिभूति आपको दे देंगी। ओके, तो आप इस तरह से खरीद सकते हैं। तो आपको दूसरा कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया कि आम निवेशक होता है वो आरबीआई से कांटेक्ट नहीं करते हैं डायरेक्ट, इनडायरेक्टली रूप से उनका तो संबंध होता ही होता है। अब क्या होगा, जब जो बैंकिंग सेक्टर से कहीं से भी जब वो प्रतिभूति बेचेगी तो पैसे तो लेगी ना, तो क्या हुआ, इन लोगों के पास पैसा कम होगा ना, पैसा होगा वो कम होगा, क्योंकि ये पैसा कहाँ चला गया, गवर्नमेंट के पास चला गया। तो क्या हुई, अब देखिए इससे क्या हुआ, इससे क्या हुआ, पैसा कम हुआ तो तरलता भी, अर्थव्यवस्था है उसमें तरलता कम हो जाएगी।
तरलता कम हो जाएगी। यही आरबीआई का उद्देश्य था कि ये तरलता जो ज़्यादा हो गई थी इसको कम करना। तो क्या हुआ, उसने कम कर ली, किसके माध्यम से, ओएमओ के माध्यम से। अब देखिए ये कि प्रोसेस है ना, देखिए कोई प्रतिभूति जारी कर रहा है, कोई इसको बेच रहा है, कोई इसको खरीद रहा है, ओके, और कोई इस पर ब्याज दे रहा है। तो ये क्या हुआ, एक प्रोसेस हुआ ना, एक प्रक्रिया हुई ना। तो इसी प्रक्रिया को, इसी प्रक्रिया को क्या बोलते हैं, OMO, open market operation. तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आप लोग याद रखिए। ओके, तो आप लोगों को समझ में आ गया इसमें क्या होता है, गवर्नमेंट सिक्योरिटी जारी करती है, आरबीआई बेचती है और बैंक खरीदती है, या फिर अन्य वित्तीय संस्थान भी इसको खरीद सकते हैं। अब देखिए, अब आपके दिमाग में ऐसा भी क्वेश्चन आ सकता है, यहाँ पर तो तरलता बढ़ी, अब मान लीजिए तरलता कम हो जाए, अब मान लीजिए तरलता कम हो जाए तो क्या करेगी आरबीआई, इसका अपोजिट करेगी। इन लोगों को अभी क्या कर रही थी, प्रतिभूतियां बेच रही थी, अब इनसे खरीद लेगी। ओके, जब इनसे खरीद लेगी तो यहाँ पर क्या चला जाएगा, फिर से पैसा चला जाएगा इन लोगों के पास। जब इन लोगों के पास पैसा चला जाएगा तो ये जाकर के मार्केट में इसको खर्च करेंगे, तो क्या हो जाएगा, इससे तरलता बढ़ जाएगी। ओके, तो वो इसी तरह करती है, तरलता कम होती है ज़्यादा होती है तो उसी के अनुसार वो क्या करती है, प्रतिभूतियों को बेचती है और खरीदती है। जब उसे लगता है कि तरलता ज़्यादा हो गई तो वो प्रतिभूतियों को बेचने लगती है, जब उसे लगता है तरलता कम हो गई तो वो प्रतिभूतियों को खरीदने लगती है। इससे पैसा क्या होता है, मार्केट में कम ज़्यादा हो जाता है। तो आपको ये प्रोसेस समझ में आ गया। अब देखिए इसमें कुछ इंपॉर्टेंट बातें हैं, ये भी हम लोग डिस्कस कर लेते हैं जो पेपर के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। देखिए, इस प्रक्रिया के अंतर्गत एसएलआर के अतिरिक्त प्रतिभूतियां सरकार वो सॉरी बैंक खरीद सकती है, बैंक खरीद सकती है। आप लोगों ने देखा था एसएलआर जो है ये कितना होता है, लगभग में आप ही चल रहा है साढ़े अठारह परसेंट चल रहा है। ओके, कितना चल रहा है, साढ़े अठारह परसेंट चल रहा है। और इसमें जो बैंकें होती हैं वो मैक्सिमम क्या खरीदती है, गवर्नमेंट सिक्योरिटी ही खरीदती है। मैंने आपको बताया था ना लास्ट वीडियो में, गवर्नमेंट सिक्योरिटी ही खरीदती है। लेकिन जो बैंक होती हैं, जो एम ओ एम ओ के द्वारा जो प्रतिभूतियां खरीदी बेची जाती हैं वो इसके अतिरिक्त होती हैं। एस एल आर वाला जो हिस्सा होता है, यानी कि जो साढ़े अठारह परसेंट होता है, इसके अतिरिक्त बैंकों के लिए खरीदना पड़ता है, ये इसमें नहीं खरीद सकती। ओके, और ये मैंडेटरी नहीं है, मतलब अनिवार्य नहीं है। जैसे C R R, C R R और एस एल आर था, ये अनिवार्य था। अगर ये अनुपात है वो नहीं रखेंगे तो बैंक पर क्या लगेगा, जुर्माना लगेगा, और ये अनिवार्य नहीं है। ओ एम ओ के द्वारा जो प्रतिभूतियां खरीदी बेची जाती हैं ये अनिवार्य नहीं है, क्योंकि आरबीआई कहती है अगर पैसा है आपके पास तो खरीदिए, नहीं है तो मत खरीदिए। ओके, तो ये अनिवार्य नहीं है। तो आपको ये भी बात बहुत ही अच्छे से याद रखनी है। और दूसरा, इस पे इंटरेस्ट कौन देता है, यही मोस्ट इंपॉर्टेंट है। आप इसको एकदम दिमाग में क्लियर कर लीजिए। जो ओ एम ओ के तहत जो प्रतिभूतियां बेची खरीदी जाती है उसमें जो इंटरेस्ट होता है वो कौन देगा, गवर्नमेंट देगी। ओके, इसमें आरबीआई नहीं देगी। अब देखिए, मैंने अभी आपको बताया था, फिर से एक बार रिवाइज कर लीजिए कि ओएमओ क्या है। तो एक एक प्रक्रिया है, मतलब एक प्रोसेस है जिसके द्वारा आरबीआई क्या करती है, जिसके द्वारा आरबीआई सरकारी प्रतिभूतियों को बेचती है और खरीदती है। बेचेगी किसे? देखिए बेचेगी किसे? बैंक को बेच, बेच सकती है, वित्तीय संस्थानों को बेच सकती है। और जब वो सरकारी प्रतिभूतियों को बेचती है तो इस प्रोसेस को, इस प्रक्रिया को कहते हैं संकुचनवादी खुली बाजार की प्रक्रिया। क्या बोलते हैं? संकुचनवादी खुली बाजार की प्रक्रिया। क्यों? क्योंकि वो क्या कर रही है, एक तरह से अर्थव्यवस्था में पैसे कम करने का प्रयास कर रही है ना, तरलता कम करने का प्रयास कर रही है ना, तो इसीलिए कहते हैं संकुचनवादी हो गई है। ओके, कहते नहीं यार तुम बहुत संकुचनवादी विचारधारा के हो, यानी कि छोटी विचारधारा के हो, तो इस तरह से कहा जाता है ना। तो इसका मतलब यही है कि जब वो पैसे कम करते हैं तो इसे संकुचनवादी कहते हैं। क्यों? क्योंकि मार्केट को संकुचित करने का प्रयास कर रही है ना। ओके, तो इसीलिए इसको ध्यान रखिए, संकुचनवादी खुली बाजार की प्रक्रिया किसे कहेंगे? जब आरबीआई प्रतिभूतियों को बेचेगी। ओके, तो इसी तरह जब खरीदेगी तो इस प्रक्रिया क्या कहेंगे? तो इसे भी देख लीजिए, तो इसे कहेंगे प्रसारवादी खुली बाजार की प्रक्रिया, प्रसारवादी खुली बाजार की प्रक्रिया। ओके, तो ये इंपॉर्टेंट है, आप इसे याद रख लीजिए क्योंकि कई बार पूछे जाते हैं। अब देखिए जो ओ एम ओ है इसी से रिलेटेड एकदम आपको एकदम सिमिलर एक और आपको देखने को मिलेगा यहाँ पर टूल्स, जिसे बोलते हैं एम एस एस, मतलब मार्केट स्टेबलाइजेशन स्कीम। ये देखिए प्रोसेस इसका सेम है, इसकी जो प्रक्रिया है, सॉरी, इसकी जो प्रक्रिया है एकदम सेम है, जो ओ एम ओ है, ओपन मार्केट ऑपरेशन है, उसी की तरह प्रक्रिया है। अंतर सिर्फ कितना है मैं आपको बता देता हूँ। देखिए अंतर सिर्फ इतना है, हम लोगों ने देखा था उसमें इंटरेस्ट कौन दे रहा था, उसमें ब्याज कौन दे रहा था, सरकार दे रही थी, लेकिन इसमें ब्याज कौन देता है, गवर्नमेंट, वो सॉरी आरबीआई देती है। ओके, कौन देती है, आरबीआई ब्याज देती है। यहाँ पर ब्याज कौन देगा, आरबीआई देगा, और वहां पर कौन दे रहा था, गवर्नमेंट दे रहा था। अब देखिए ऐसा क्यों होता है ये भी हम आपको समझा देते हैं अच्छे से। देखिए यहाँ पर क्या है, आरबीआई है, ये आरबीआई है, ओके, और इधर क्या है, गवर्नमेंट है, और इधर क्या है, इधर वो अन्य लोगों को बेचेगी। जैसे कि हमारा अभी डायग्राम था सेम वही रहेगा। अब देखिए फिर से ये कहेगी गवर्नमेंट से आप प्रतिभूतियां जारी करो, आप प्रतिभूतियां जारी करो, तो फिर से इन्होंने सरकारी प्रतिभूतियां जारी की सौ रुपए की, सौ रुपए की सरकारी प्रतिभूतियां जारी की, और ये पैसा कहाँ चला जाता है, आरबीआई के पास, सॉरी पैसा नहीं, ये प्रतिभूतियां कहाँ चली जाती है, आरबीआई के पास चली जाती है। और आरबीआई क्या करता है, इनको बेच देता है। जब बेचेगा तो मुफ्त में तो नहीं बेचेगा, तो ये किससे बेचेगा, न, बेच करके इसको क्या मिलेंगे, पैसे मिलेंगे। अब ये पैसे हैं, उस जो ओ एम ओ था उसमें ये पैसे किसको दे दे रही थी, गवर्नमेंट को दे दे रही थी ना आरबीआई, लेकिन इसमें गवर्नमेंट को नहीं देगी, इस पैसे को वो अपने पास ही रख लेगी।
ओके, अपने पास ही रख लेगी। जब वो अपने पास रखेगी तो गवर्नमेंट इस पर ब्याज क्यों देगी? गवर्नमेंट क्या भांग खाई है, जब वो इसका यूज ही नहीं कर रही है तो वो ब्याज क्यों देगी? तो इस पर ब्याज कौन देगा? तो इस पर ब्याज आरबीआई देगी। क्यों? क्योंकि वो अपने पास रखी है ना, इसीलिए वो ब्याज देगी। अब जब ये ब्याज देगी तो ये ब्याज कहाँ से देगी? जो आरबीआई का अपना लाभ होता है, लाभ से जो उसकी आय होती है, मैं आपको अभी बताऊंगा जो रिपो रेट होता है और रिजर्व रिवर्स रिपो रेट होता है, इसके अलावा जो आरबीआई वो बहुत सारे जुर्माने लगाती है, पेनल्टी लगाती है, उसके द्वारा उसकी बहुत सारी आय हो जाती है। इन्हीं आय के द्वारा वो क्या करेगी, इसका भुगतान करेगी। जो ये प्रतिभूतियां हैं इस पर ब्याज या लाभांश जो भी उसको देना होगा वो देगी। वो ऐसा क्यों करती है? आपके दिमाग में ऐसा क्वेश्चन जरूर आना चाहिए, ओके, कि वो ऐसा क्यों कर रही है, वो गवर्नमेंट को क्यों नहीं दे रही है? देखिए वो ऐसा इसलिए करती है, देखिए मैं आपको बताता हूँ, उसे लगता है कि तरलता बहुत ज़्यादा बढ़ गई, अचानक से मार्केट में बहुत पैसा आ गया, ओके, और वो चाहती है ये किसी भी तरह जो पैसा है, जो पैसा है ज़्यादा आ गया, ये पैसा किसी भी तरह मार्केट में नहीं जाना चाहिए, किसी भी तरह मार्केट में नहीं जाना चाहिए। अगर वो पैसा इस गवर्नमेंट को दे देती और गवर्नमेंट भी क्या करती, इसका यूज करती, अपने पास तो रखती नहीं ना, वो इसका यूज करती, तो यूज करके ये पैसा एटलीस्ट कहाँ चला जाता, मार्केट में पहुंच जाता ना। तो वो नहीं चाह रही है कि ये पैसा किसी भी रूप में मार्केट में पहुंचे, इसीलिए वो अपने पास रख रही है और इस पर जो ब्याज है वो किस पर देगी, अपने संसाधनों पर देगी। अब देखिए इससे रिलेटेड भी कई सारे तथ्य हैं, इन्हें भी जान लीजिए। देखिए ये भी एस एल आर के अतिरिक्त होगा, जो सेम है वो भी सेम इसमें, ये भी अनिवार्य नहीं है, मतलब नॉन मैंडेटरी है। साथ में इसमें जो ब्याज है वो कौन देगा, वो आरबीआई देगी। लेकिन इसे कब लागू किया गया था, ये इंपॉर्टेंट बात है। इसे कब लागू किया गया था? इसे आरबीआई ने 2004 में लागू किया था। कब लागू किया था? आरबीआई ने 2004 में इसे लागू किया था। बाद में इसका यूज नहीं होता था, सामान्यतः इसका यूज नहीं होता था। फिर हम लोग इसको अभी क्यों पढ़ रहे हैं? जब अब इसका यूज नहीं होता है तब हम इसे क्यों पढ़ रहे हैं? तो हम इसे इसलिए पढ़ रहे हैं, जब डीमोनेटाइजेशन हुआ था तो क्या हुआ था, बैंक के पास अतिरिक्त पैसा आ गया था। डीमोनेटाइजेशन से क्या हुआ, सभी ने अपना पैसा कहाँ डाला, बैंक के अंदर डाला। अब बैंक के पास पैसा एकदम बहुत आ गया ना, तो बैंक से तरलता कम करने के लिए आरबीआई ने एमएसएस के तहत प्रतिभूतियां वो बेचकर क्या किया, उसने बैंकों के पास जो अतिरिक्त तरलता थी उसे सोख लिया। ये अतिरिक्त तरलता थी इसे सोख लिया, इसीलिए उसने मार्केट स्टेबलाइजेशन स्कीम पुनः निकाली। ओके, कब? विमुद्रीकरण के समय, विमुद्रीकरण के समय। इसीलिए अभी हम इसको पढ़ रहे हैं, जब डीमोनेटाइजेशन हुआ था उसी समय। ओके, अब आपको समझ में आ गया कि ओएमओ और एमएसएस है, इसमें क्या अंतर होता है। इसमें अंतर सिर्फ इतना ही होता है कि इस पर ब्याज कौन देती है, आरबीआई देती है।
और उस पर कौन देता है ओएमओ में? उसमें सरकार देती है, जो गवर्नमेंट होती है वो ब्याज देती है। ओके, तो आपको दोनों चीज़ें क्लियर हो गई होंगी बहुत अच्छे से। चलिए हम इस वीडियो को यहाँ पर ही फिनिश करते हैं। अगर आपको कोई भी डाउट होता है तो आप लोग मुझसे पूछ सकते हैं और इस वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों को शेयर करें।